नमस्कार, आज हम 16 सितंबर 2020 के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और प्रेस द बेल आइकन। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जापान के नए पीएम के रूप में किसे चुना गया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, योशिहिडे सुगा, जिन्हें नया पीएम चुना गया है जापान का। जापान के नए पीएम के रूप में इन्हें चुना गया है योशिहिडे, और यह लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी से हैं। और अभी हाल ही में शिंजो एवे, जिन्होंने हेल्थ इशू की वजह से जो है वह अपने रेजिग्नेशन को अभी रेजिग्नेशन के लिए अनाउंसमेंट की थी कि वह रिज़ाइन कर रहे हैं। और अभी यह सुगा जो है, जो इनका जो टर्म बचा हुआ है शिंजो एवे का, सितंबर 2021 तक यह सर्व करेंगे। जापान की लोकेशन देख लेते हैं एक बार मैप में। ये जापान है, यहाँ पर कई सारे आइलैंड हैं, लेकिन जो मेन आइलैंड है उनके बारे में हम थोड़ा देख लेते हैं, जैसे कि Hokkaido island, Honshu island, Shikoku island और क्यूशू आइलैंड। जापान जो है वो सूर्योदय का देश बोला जाता है, मतलब सबसे पहले सूर्य यहीं उदय होता है। और जो होन्शू जो है वह सबसे आबादी वाला आइलैंड है, ठीक है, देश की वजह से सबसे ज़्यादा आबादी वाला अगर देखा जाए तो यही है होन्शू। और यहाँ पर ना जो जापान की कैपिटल टोक्यो भी इसी आइलैंड पे ही स्थित है। यहाँ पे आप देख सकते हैं माउंट फुजी, यह एक वॉल्केनो है। और यहाँ पे एक झील है लेक वीवा, जो कि जापान की सबसे बड़ी झील है। यहाँ पे आप कुछ वाटर बॉडीज़ भी देख सकते हैं, Pacific Ocean, Sea of Japan, और ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पर नॉर्थ में सी ऑफ ऑक्टोस्क और ईस्ट चाइना सी। जापान की कैपिटल मैंने बताई आपकी टोक्यो, जो कि होन्शू आइलैंड पर ही स्थित है, और यहाँ की जो करेंसी है वह जापानीज येन है। अगला क्वेश्चन है, किस देश को United Nations Commission on Status of Women, ठीक है, UN Commission on Status of Women के सदस्य के रूप में चुना गया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, इंडिया को। इंडिया जो है वह इलेक्टेड हुआ है Commission on Status of Women, C S W जैसे शॉर्ट में बोलते हैं, उसके मेंबर के रूप में इलेक्ट हुआ है। और ये जो सी एस डब्ल्यू है यह बॉडी है इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल की। इंडिया जो है वह चार साल के लिए इसका मेंबर इलेक्ट हुआ है, जो कि 2021 से लेकर 2025 तक। सी एस डब्ल्यू यह एक इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है, जिसका मेन काम यह है कि प्रमोट करना जेंडर इक्वलिटी और वुमेन्स के एम्पावरमेंट को बढ़ावा देना।
जो फंक्शनल कमीशन जो है ई सी ओ एस ओ सी, यह 1946 में स्टैब्लिश हुआ था। ये इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल जो कि स्टैब्लिश हुआ था 1946 में। यह प्रमोट करता है विमेंस के राइट को, ठीक है, हाईलाइट करता है जो विमेंस के जीवन की जो रियलिटी है उसके बारे में हाईलाइट करता है, और यह जेंडर इक्वलिटी पर स्टैंडर्ड्स को सेट करता है और वुमेन के एम्पावरमेंट पर भी बात करता है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में हिंद स्वराज या इंडियन होम रूल किताब खबरों में है, यह किसके द्वारा लिखी गई है? और यह जो किताब है यह महात्मा गांधी के द्वारा लिखी गई है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी हाल ही में महात्मा गांधी के जो व्यू हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट पर उन्हें रिट्रेट किया है। 1909 में उनके द्वारा हिंद स्वराज, यहाँ पे आप देख सकते हैं, हिंद स्वराज या इंडियन होम रूल, होम रूल जो थी बुक जो है वह लिखी गई थी महात्मा गांधी जी के द्वारा। उन्होंने यह बुक जो है वह गुजराती लैंग्वेज में लिखी थी। इसमें उन्होंने अपने एक्सप्रेस, अपने व्यूज़ को एक्सप्रेस किया था, जैसे कि स्वराज के ऊपर उन्होंने इसमें लिखा है, मॉडर्न सिविलाइजेशन और मैकेनाइजेशन के ऊपर उन्होंने इस बुक में अपने व्यूज़ जो हैं वह एक्सप्रेस किए हैं। बट 1910 में इसे ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा बैन कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मेकेदातु जलाशय खबरों में है, यह किस राज्य में स्थित है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, यह कर्नाटका में स्थित है। और अभी यह न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि कर्नाटका की जो गवर्नमेंट है और जितने भी उनके डेलीगेट्स हैं जिन्हें हेड कर रहे हैं यहाँ के चीफ मिनिस्टर वी एस येदियुरप्पा, उन्होंने बोला है कि हम सेंटर पर प्रेशर डालेंगे कि मेकादेतु, ठीक है, मेकादातु रिजर्वियर को बनाने में, मतलब कंस्ट्रक्शन के लिए वह सेंटर पर प्रेशर करेंगे कि हमें परमिशन दे दो, ठीक है, जो कि प्रपोज्ड है ताकि जो ड्रिंकिंग पर्पस के लिए यहाँ पर वाटर को स्टोर करना है। यह 2017 में स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा अप्रूव कर दिया गया था इस रिजर्वियर को, और इन्हें यूनियन वाटर रिसोर्स मिनिस्ट्री से भी परमिशन मिल गई थी, लेकिन इन्हें ministry of environment and forest से अभी तक अप्रूवल नहीं मिला है। और तमिलनाडु जो है वह सुप्रीम कोर्ट में इस चीज़ के अगेंस्ट भी अपील डाल चुका है। आइए इसके बारे में थोड़ा जानते हैं मेकादातु डैम प्रोजेक्ट के बारे में। यह कर्नाटका गवर्नमेंट के द्वारा सेटअप किया जाना था, ठीक है, मतलब किया भी जा रहा है, अभी वर्क जो है अभी हुआ नहीं है, मतलब अभी परमिशन मिली नहीं है एक्चुअली, ठीक है। ये जो प्रोजेक्ट है यह मेकेदातु मतलब जो कावे तमिलनाडु से कावेरी रिवर के रामनगरम डिस्ट्रिक्ट पे, ठीक है, यह प्रोजेक्ट स्थित है। इसका जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव यह है कि जो बेंगलुरु को जो ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई प्रोवाइड करना।
कर्नाटका के बारे में जानते हैं। कर्नाटका के जो चीफ मिनिस्टर हैं वह वी एस येदियुरप्पा हैं और यहाँ के जो गवर्नर हैं वह बाजू भाई बाला हैं, ठीक है, बाजू भाई बाला। यहाँ पे कुछ नेशनल पार्क भी हैं, उनके बारे में भी हम जान लेते हैं। जैसे कि क्योंकि जो अभी बैंक के कई सारे एग्जाम्स आने वाले हैं और उसमें नेशनल पार्क उनका फेवरेट टॉपिक है, वो ये क्वेश्चंस जरूर पूछते हैं। Bandipur national park, Bannerghatta national park, Kali tiger reserve जो है वह वह यहीं कर्नाटका में स्थित है और यह नागरहोल नेशनल पार्क का ही एक्चुअली पार्ट है Kali tiger reserve. Dandeli national park और Kudremukh national park. Kaveri river के बारे में जानते हैं। कावेरी रिवर जो है वह कर्नाटका वेस्टर्न घाट के ब्रह्मगिरी हिल से जो है यह निकलती है, मतलब जो इसका सोर्स है वह ब्रह्मगिरी हिल्स है। यह तीन स्टेट में इसका बेसिन एक्चुअली तमिलनाडु, कर्नाटका और केरला, चार है सॉरी पुडुचेरी। की ट्रिब्यूटरीज, इसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं इस रिवर की, कावेरी रिवर की, वह हेमवती, लक्ष्मण तीर्थ, काबिनी, अमरावती, नॉयल और भवानी रिवर्स हैं। ये इसकी ट्रिब्यूटरी है। एक बार बस ऊपर से देख लीजिए, कई बार पूछ लेते हैं कि हेमवती किसकी ट्रिब्यूटरी है। और जब यह तमिलनाडु में एंटर करती है तो एक जॉर्ज बनाती है जिसे होगन, यहाँ पे आप देख सकते हैं होगन नकाल फॉल्स बनता है तमिलनाडु में। आप सभी के लिए क्वेश्चंस है, आप इसको अटैम्प्ट कीजिए। जो कृष्ण सागर डैम जो है या जो रिजर्व है यह डेवलप किया जा रहा है किस रिवर पर, आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में यूएस ओपन 2020 के पुरुषों का एकल खिताब किसने जीता है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी डोमिनिक थेम के द्वारा यूएस ओपन 2020 के मेल सिंगल टाइटल जो मेल मेंस ओपन होता है, मतलब सिंगल मेन जो है वह जीता गया है, क्योंकि ये single men single women double में भी होता है, ठीक है, तो ये मेन सिंगल में जीता है ऑस्ट्री ऑस्ट्रिया के डोमिनिक थीम के द्वारा, जिन्होंने डिफीट किया है जर्मनी के अलेक्जेंडर जेवरेव को। जबकि जो अगर हम वुमेन सिंगल की बात करें तो ये टाइटल जीता है नाओमी ओसाका ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में के एन दीक्षित समिति समाचारों में है, मतलब के एन दीक्षित कमेटी जो है वह न्यूज़ में है और यह किस चीज़ से रिलेटेड है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, जो एंशियंट हमारा इंडियन कल्चर है उसकी स्टडी करने के लिए यह कमेटी जो है वह गठित की गई है। यूनियन कल्चर मिनिस्टर जो है, ठीक है, उन उन्होंने इन्फॉर्म किया है कि हम एक एक्सपर्ट कमेटी सेटअप करेंगे करी है उन्होंने, जो कि जो हमारा इंडियन कल्चर है और उसका जो ओरिजिन है, इवोल्यूशन है, उसकी स्टडी करना। और ये जो स्टडी की जाएगी वह बारह हज़ार साल से लेकर आज तक की जितनी भी हमारी एंशियंट हिस्ट्री है उसकी इवोल्यूशन, उसकी ओरिजिन, इन सब की यह स्टडी करेंगे। इस कमेटी को चेयर किया जाएगा के एन दीक्षित के दीक्षित के द्वारा, ठीक है, जो कि चेयरमैन है इंडियन आर्कियोलॉजिकल सोसाइटी के।
ठीक है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे जो कि former joint director general archaeological survey of India, archaeological survey of India जिसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और यह 1861 में फाउंड हुआ था, जबकि इसके फाउंडर जो है वो अलेक्जेंडर कनिंघम हैं थे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में हिल्सा मछली समाचारों में है, यह किस देश की राष्ट्रीय मछली है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी बांग्लादेश। ये जो मछली है, जो फिश है, यह बांग्लादेश की राष्ट्रीय मछली है। और अभी यह न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि बांग्लादेश की जो कॉमर्स मिनिस्ट्री है उसने स्पेशल परमिशन दे दी है कि वह एक्सपोर्ट करेगी इस मछली को इंडिया में, क्योंकि और 2012 में इसके एक्सपोर्ट पर बांग्लादेश के द्वारा बैन लगा दिया गया था और अभी दुर्गा पूजा आने वाली है, इस वजह से इस मछली की जो एक्सपोर्ट है इसको अलाउ कर दिया गया है। बांग्लादेश वो जो बांग्लादेश जो कंट्री है वह 75% प्रोडक्शन करती है वर्ल्ड में इस मछली का। और बांग्लादेश जो है वो इंडिया जो है सबसे जो लॉन्गेस्ट बाउंड्री शेयर करता है वह बांग्लादेश के साथ ही करता है और बांग्लादेश से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी पास होता है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ने बैकयार्ड हॉर्टिकल्चर कार्यक्रम शुरू किया है? और इसका सही आंसर है option B Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir के हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट ने लॉन्च किया एक फ्लैगशिप प्रोग्राम जिसका नाम है बैकयार्ड हॉर्टिकल्चर, जो कि कैपेक्स स्कीम के तहत जो है वह panchayat Jaswan in Marg block Jammu district, मतलब जम्मू डिस्ट्रिक्ट की एक पंचायत है, ठीक है, वहाँ पर इसे स्टार्ट किया गया है। इस प्रोग्राम में जो है वह कम से कम तीन फ्रूट प्लांट्स जो हैं जिनकी कीमत लगभग दो सौ रुपये होगी वह फार्मर्स को दिया जाएगा और उन पर नब्बे परसेंट तक सब्सिडी भी गवर्नमेंट के द्वारा दी जाएगी। इनका मेन एम यही है इस प्रोग्राम का कि ऑर्गेनिक फ्रूट प्रोडक्शन को प्रमोट करना और अपनी जो इंडिविजुअल रिक्वायरमेंट्स हैं और जो कंजप्शन की जो रिक्वायरमेंट्स हैं उन्हें फुलफिल करना। आइए जम्मू कश्मीर के बारे में थोड़ा जानते हैं। जम्मू कश्मीर जहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा। नेशनल पार्क जो है जम्मू कश्मीर में, ये भी एक बार देख लेते हैं जल्दी से। Dachigam national park, Hemis national park, Kishtwar national park और सिटी फॉरेस्ट जिसका नाम है सलीम अली नेशनल पार्क। ये चार कुछ रिवीजन भी कर लेते हैं। अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर के द्वारा एक प्रोग्राम चलाया गया है जिसका नाम है बैक टू विलेज, ठीक है। अगला है एक ऑनलाइन पोर्टल भी चल ओपन किया गया, लॉन्च किया गया जिसका नाम है स्पैरो। इंडिया का जो फर्स्ट कैनबिस मेडिसिन प्रोजेक्ट जो है वह भी जम्मू कश्मीर में ही सेटअप किया जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने कोविड नाइन्टीन के प्रसार को नियंत्रित करने के लिए मेरा परिवार मेरी जिम्मेदारी कार्यक्रम शुरू किया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, महाराष्ट्र जो सरकार है उसने कोविड नाइन्टीन के प्रसार को नियंत्रित करना के लिए यह कार्यक्रम शुरू किया है। बृहन मुंबई म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन जिन्होंने स्टार्ट किया है my family my responsibility campaign, जो कि कोविड नाइन्टीन के लिए जो हेल्थ चेकअप करेगा या फैमिलीज़ का। और जो चीफ मिनिस्टर हैं महाराष्ट्र के वह उद्धव ठाकरे हैं और यहाँ के जो गवर्नर हैं वह भगत सिंह कोश्यारी हैं। पहली जो रामसर वेटलैंड जो है अभी हाल ही में जनवरी या फरवरी की बात है 2020 की, जब वेटलैंड की लिस्ट आई थी 10, उनमें एक वेटलैंड जो है वो महाराष्ट्र का भी था और ये फर्स्ट वेटलैंड है, एक्चुअली फर्स्ट रामसर वेटलैंड है महाराष्ट्र का, जिसका नाम है नंदुर मधमेश्वर वेटलैंड। कुछ रिवीजन भी कर लेते हैं। एक रोपैक्स सर्विस है, ठीक है, जो कि बहुचा ढाका से लेकर मांडवा तक चलाई गई है। वाटर ट्रांसपोर्ट सर्विस होती है रोपैक्स सर्विस, ठीक है, वाटर के थ्रू सर्विस प्रोवाइड करना। वर्ल्ड का जो लार्जेस्ट कॉन्वालेसेंट प्लाज्मा थेरेपी, ठीक है, यह जो है वह महाराष्ट्र की गवर्नमेंट के द्वारा ही लॉन्च किया गया है, जिसका नाम है प्लेटिना। महाराष्ट्र की गवर्नमेंट ने जो औरंगाबाद एयर औरंगाबाद एयरपोर्ट है ना, उसका नाम चेंज कर दिया है, अब उसका नाम है छत्रपति संभाजी महाराज। माथेरान एक हिल स्टेशन है जो कि महाराष्ट्र में ही स्थित है। अभी हाल ही में महाराष्ट्र ने इंट्रोड्यूस की थी agro tourism policy. Lonar lake ये भी महाराष्ट्र में ही स्थित है और अभी न्यूज़ में इसलिए थी क्योंकि इसका जो कलर था वो पिंक हो गया था। आषाढ़ी एकादशी फेस्टिवल भी महाराष्ट्र में ही सेलिब्रेट किया जाता है। महाराष्ट्र में इनॉग्रेट किया एक नया डेटा सेंटर जिसका नाम है Yotta N M one data centre, जो कि लोकेटेड है पनवेल में, पानवेल सॉरी, ठीक है। अगला पॉइंट है कि union minister of state of communication, जो कम्युनिकेशन मिनिस्टर है उनके द्वारा इनॉग्रेट किया गया भारत एयर फाइबर सर्विस, ठीक है, भारत एयर फाइबर सर्विस जो कि महाराष्ट्र के अकोला में इनॉग्रेट की गई है। अगला क्वेश्चन है, किस दिन को राष्ट्रीय इंजीनियर दिवस के रूप में मनाया जाता है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, 15 सितंबर को नेशनल इंजीनियर्स डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है और इसे 1968 से सेलिब्रेट किया जा रहा है। और इस दिन जो है वह मोक्ष गुंडम विश्वेश्वरैया, जिन्हें शॉर्ट में बोलते हैं, मतलब इन्हें पॉपुलरली जो सर एम वी के नाम से जाना जाता है, एम विश्वेश्वरैया, ठीक है, इनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है 15 सितंबर 1968 को, उसी की याद में यह दिन जो है वह सेलिब्रेट किया जाता है। और इस दिन पर जो इंजीनियर्स के द्वारा जो नेशन के डेवलपमेंट में जो कंट्रीब्यूशन दिया गया है उसको याद करके यह दिन सेलिब्रेट किया जाता है। सर एम बी जिन्हें फादर ऑफ मॉडर्न मैसूर भी कहा जाता है, इन्हें 1955 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था और जब ब्रिटिश गवर्नमेंट के टाइम पर इन्हें नाइटहुड उपाधि भी दी गई थी। और कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में पीएम मोदी ने किस राज्य में पेट्रोलियम क्षेत्र से संबंधित तीन प्रमुख परियोजनाओं को राष्ट्र को समर्पित किया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी बिहार। और 14 सितंबर के रिवीजन्स के आंसर्स भी एक बार देख लेते हैं। पहले क्वेश्चंस का आंसर जो है वह एक मिनट सॉरी गलत है, क्योंकि जो चैतन्य तम्हाने जो है उनको यह best screen screen play award मिला है। ये भी गलत है क्योंकि जो आई स्टार्टअप 2.0 प्रोग्राम है वह आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा स्टार्ट किया गया है। ये भी गलत है क्योंकि उत्तराखंड गवर्नमेंट ने विजिलेंस डिपार्टमेंट को इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन का टैग दिया है ताकि वह आरटीआई के परव्यू से बाहर हो जाए। और ये भी गलत है क्योंकि जो इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है उन्होंने first corona virus airport testing facility provide की है। और आप सभी के लिए भी क्वेश्चंस हैं, ठीक है, ये भी रिवीजन क्वेश्चंस है, ऑलरेडी हम कवर करवा चुके हैं ये सारे क्वेश्चंस, इसलिए ये उनके रिवीजन्स हैं। हाल ही में किसे राज्यसभा के उपाध्यक्ष मतलब डिप्टी चेयरमैन के रूप में नियुक्त चुना गया है। और भी क्वेश्चंस हैं आपके लिए 15 सितंबर के रिवीजन क्वेश्चंस। आईआईटी दिल्ली ने डेवलप किया है आईआरएडी मोबाइल एप्लीकेशन। अगला क्वेश्चन है, क्या तमिलनाडु ने लॉन्च किया है आसरा स्कीम ताकि वुमेन्स को एम्पावरमेंट करने के लिए यह स्कीम जो है वह तमिलनाडु के द्वारा लॉन्च की गई है। अगला क्वेश्चन है, अभी ई गोपाला ऐप जो है वह समाचारों में है, क्या यह ब्रीड इंप्रूवमेंट मार्केट प्लेस से रिलेटेड है, मतलब जो कैटल्स का ब्रीड इंप्रूवमेंट के लिए से रिलेटेड है यह। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के द्वारा क्या लॉन्च की गई है एक सोशल सिक्योरिटी स्कीम जिसका नाम है गरिमा। आप इनके आंसर जो है वो कमेंट बॉक्स में देंगे ट्रू और फॉल्स के रूप में। इसी के साथ आज का डिस्कशन यहीं समाप्त होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.